नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही chana dal tadka। ये इतनी मज़ेदार होती है ना, अब आप चाहे इसे चावल के साथ ले, रोटी के साथ ले या कोई भी खस्ता पूरी या पकवान के साथ। ये जो chana dal tadka है बनाना भी आसान है और खाने में तो मज़ेदार। तो चलिए शुरू करते हैं। तो chana dal tadka बनाने के लिए सबसे पहले मैंने दो कप chana dal को ना दो घंटे के लिए पानी के अंदर भिगोने रख दिया था। दो घंटे के बाद कुछ ये ऐसी हो जाएगी। उसके बाद गैस को ऑन करके कुकर रख देना है। अब इसके अंदर आपको डाल देनी भिगोई chana dal, दो ग्लास पानी, नमक स्वाद के अनुसार, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। अच्छे से इसे मिला लेना है। कुकर का ढक्कन देते हुए इसे हमें तीन से चार विसल यानी कि तीन से चार सीटी आने तक पकाना है। जैसे ही पक जाए गैस को बंद कर लेना, प्रेशर निकलने देना और उसके बाद ढक्कन को खोलकर इसे एक बार अच्छे से मिला लेना। अब गैस को ऑन करके दूसरी तरफ मैंने रख दी एक कढ़ाई और इसमें मैंने डाल दिया है दो चम्मच तेल। जैसे ही तेल गर्म हो जाए तो चौथाई चम्मच जीरा, इसी के साथ एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा, दो से तीन लौंग, एक तेज पत्ता, एक सूखी लाल मिर्च टुकड़ों में इस तरह से तोड़कर डालना, दो बारीक कटे हुए प्याज डालकर अच्छे से इसे भूनना। तो लगभग एक से दो मिनट तक भूनना है, प्याज का कच्चापन दूर हो जाए तब इसके अंदर एक कटा हुआ टमाटर और दो कटी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे। इसे भी हम अच्छे से लगातार चलाते हुए भूनते जाएँगे लगभग दो से तीन मिनट के लिए ताकि टमाटर सॉफ्ट हो जाए। और अब आती है इसके अंदर मसाले डालने की बारी। तो सबसे पहले चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक, आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। फिर भी नमक और मसाले अपने स्वाद के अनुसार डालना। अच्छे से मसालों को एक से दो मिनट तक भून लेना। उसके बाद ये पकी हुई दाल पानी के साथ ही डाल देना। chana dal tadka है तो एक्स्ट्रा पानी हम नहीं डालेंगे, बस जो दाल का पानी है वही हम डालेंगे। अच्छे से इसे हमें मिला लेना है और लगभग इसे हमें छः से सात मिनट के लिए पकाना है। बीच बीच में इस तरह से मिलाते रहना और पकाते रहना। और थोड़े से मैंने डाल दिए ताज़े धनिया के पत्ते। ये chana dal tadka खाने में इतनी मज़ेदार लगती है और बनाने में भी काफ़ी आसान है। अब इसे है ना बस बनकर तैयार है छः से सात मिनट के बाद। अब इसे आप ले सकते हैं चावल के साथ, रोटी या पराठे के साथ, या मेरी तरह कोई भी खस्ता पूरी या पकवान के साथ इसे खाइए। ये chana dal tadka सच्ची में बच्चे हो या बड़े सभी को पसंद आएगी और इतनी बढ़िया लगती है तो ट्राई करना। और यहाँ तक आए ना तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैंने तो इसे मज़े से खाया, ये इतनी बढ़िया लगी ना, तो ज़रूर ज़रूर आप भी ट्राई कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। चलिए आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। Thank you for watching.